मेरा देश मेरा प्रदेश नियूज वह गहरे पानी में उतर गए दो यूँकों के शव तो तत्काल निकाल लिये गए थे वही एक यूवक को ग्रामिनों ने दो घंटे की मशक्कत के बाद यूवक का शव नदी से बाहर निकाला घटना की जानकारी लगते ही परिजनों में मातम पसर गया था मही सूचना मिलते ही थाना प्रभारी वब पुलिस सादलपूर पटवारी सुनीता सिह चोहान सहीत ही बड़ी संख्या में ग्रामिन भी घटना इस्तल पर पहुँच चुके थे थाना प्रभारी विश्व दीप सिह परिहार के अनुसार म्रतक का नाम अनस पिता भुरु शाह उम्र बारा साल निवासी केसुर वग सोयल पिता फकीर महम्मद उम्र पंदरा निवासी केसुर हैं जिन्हें पोस्ट माडम के लिए जिला अस्पताल भेजा है वहीं अतिक पिता भुरु उम्र पंदरा साल तकरीबन एक घंटे की मशक्कत के बाद निकाला जा सका जिसे ततकाल इलाज के लिए धार रेफर किया गया है समाचार लिखे जाने तक उक्त युवक की मोत की पुष्टी नहीं हो पाई थी धार से अनिल परमार के साथ विक्रम चावडा की रिपोर्ट सरा आच बागरी नदी में डूबने से बच्चों की मोत हुए ये क्या है गठना करमपुदा आज केसुर के कुछ बच्चे नदी में बागडी नदी है जो जलमहल के पास में महाँ पे नहने के लिए आये थे और महाँ पे एक मजार भी है तो संभवत मजार पे आये थे और उसके बाद वो नदी में नहा रहे थे तो उसमें से 3 बच्चे ढूब गयें ऑर उनमें से एक को जो है उसे उसको निकाला उसकेसाद सलै थी उसको तुरंट एक्सवाट मोभाय से धार हॉस्पिटल रवाना किया गया है जो बच्चे ढूबए है उनमें अनस सनाफ भूरू और अतिक सनाव घुरू और तीसरा सोयल है और सोयल सनाव शेरू ये लोग तीनों ही बच्चे कैसुर के रहने वाले हैं और ये नहाते समय गहरे पानी में जाने से डूब गए हैं और इनको होस्पिटल धार भेजा गया है दो बच्चों की तुम्रत्पी हो चुकी है दो बच्च हो आना सको बचा जा सके थार हस्पिटल में बच्चों भेज़ गया है